दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। इस वीडियो के अंदर अभी हम लोग लूसेंट सामान्य ज्ञान, इससे रिलेटेड जो है इंपॉर्टेंट फोर्टी प्लस क्वेश्चन इस वीडियो में देखने वाले हैं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आप इस वीडियो को बहुत ध्यान से लास्ट तक देखिए। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन दिया गया है, भारत में मुस्लिम राज्य का संस्थापक मोहम्मद गौरी को माना जाता है, परंतु भारत में स्वतंत्र मुस्लिम राज्य का संस्थापक किसे माना जाता है? तो देखिए करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, कुतुबुद्दीन ऐबक को माना जाता है। इसके अलावा कुतुबुद्दीन ऐबक की बात करें तो कुतुबुद्दीन ऐबक भारत का प्रथम मुस्लिम सुल्तान था, जिसने 1206 से 1210 तक शासन किया। इसने कुतुब मीनार कुतुब मीनार का निर्माण कार्य जो है इसने प्रारंभ किया था और इस कार्य को पूर्ण किसने करवाया? इनकी मृत्यु के पश्चात इस कार्य को पूर्ण जो है इल्तुतमिश ने करवाया था। कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, आपको याद रखना है। कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु 1210 ईस्वी में पोलो खेलते समय घोड़ा से अचानक गिर जाने के कारण से हो गया। ऐबक मूल रूप से तुर्किस्तान का था, जो गुलाम के रूप में मोहम्मद गौरी की सेवा में उपस्थित किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टू है, मुगल काल में सर्वाधिक मनसबदार किसके मुगल काल में सर्वाधिक मनसबदार किसके शासन काल में थे? तो सर्वाधिक जो मनसबदार थे वो औरंगजेब के शासन काल में थे। ठीक है, करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, गांधी इरविन समझौते को भारतीय इतिहास में एक महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त है। इस समझौते को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो देखिए गांधी इरविन समझौते को दिल्ली समझौता के नाम से भी जाना जाता है, तो ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चार है, संकोश जल विद्युत परियोजना निम्नलिखित में से किन दो देशों की संयुक्त परियोजना है? तो देखिए संकोश जल विद्युत जो परियोजना है तो ये भारत और भूटान के संयुक्त, भारत और भूटान दो देशों की संयुक्त परियोजना है, ऑप्शन डी हो जाएगा। इसके अलावा भारत भूटान के बीच जल विद्युत प्रोजेक्ट की कई संयुक्त परियोजनाएं हैं। कोसी प्रोजेक्ट की बात करें तो ये भारत और नेपाल के बीच है, याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच है, निम्नांकित का सही मिलान करें। तो देखिए पहला दिया गया है रिक्टर स्केल, तो रिक्टर स्केल से मापा जाता है भूकंपीय तीव्रता। ब्यूफोर्ट स्केल की बात करें तो हवा की गति, पवन वेग मापी यंत्र है। केल्विन स्केल की बात करें तो केल्विन स्केल से परम ताप, परम ताप मापा जाता है। मिलीबार स्केल, इससे जो है दाब का मापन किया जाता है, तो याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच है, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों की प्रेरणा किस देश के संविधान से ली गई है? तो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों की जो प्रेरणा ली गई है तो ये आयरलैंड के संविधान से ली गई, ऑप्शन सी हो जाएगा। इसके अलावा भारतीय संविधान के भाग चार का अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन के बीच नीति निर्देशक तत्वों का उल्लेख है। ऑस्ट्रेलिया के संविधान से प्रस्तावना की भाषा, समवर्ती सूची का प्रावधान, केंद्र और राज्य के बीच संबंध है। ठीक है, कनाडा के संविधान से संघात्मक विशेषताएं और विशेष शक्तियां केंद्र के पास। ठीक है, तो याद रखना है आपको। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, संविधान में प्रेस की स्वतंत्रता का अलग से उल्लेख नहीं है, यह यह स्वतंत्रता किस अनुच्छेद में अंतर्निहित है? तो देखिए प्रेस की स्वतंत्रता जो है अनुच्छेद उन्नीस एक क में, याद रखना है कौन से अनुच्छेद में है, अनुच्छेद उन्नीस एक क में अंतर्निहित है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सात है, संवैधानिक संशोधन हेतु विधेयक सर्वप्रथम कहाँ प्रस्तुत किया जाता है? संवैधानिक संशोधन हेतु विधेयक सर्वप्रथम कहाँ प्रस्तुत किया जाता है? संसद में, संसद में किया जाता है, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ है, संसद के दोनों सदनों द्वारा अनुमोदन किए जाने पर उस तारीख से कब तक आपातकाल प्रवर्तन में रह सकता है? संसद के दोनों सदनों द्वारा अनुमोदन किए जाने पर उस तारीख से कब तक आपातकाल प्रवर्तन में रह सकता है? तो उस तारीख से छः माह तक जो है प्रवर्तन में रह सकता है, सी हो जाएगा। इसके अलावा भारतीय संविधान में तीन प्रकार के आपातकाल का उल्लेख किया गया है। पहला अनुच्छेद तीन सौ बावन, इसमें राष्ट्रीय आपातकाल का प्रावधान है। दूसरा राज्य में राष्ट्रपति शासन अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में दिया गया है और तीसरा जो है वित्तीय आपातकाल अनुच्छेद तीन सौ साठ में दिया गया है, तो याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन है, दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ? किस राज्य में प्राप्त हुआ है? बिहार राज्य में। ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दस है, सप्तरथ मंदिर का निर्माण पल्लव नरेश नरसिंह नरसिंह वर्मन प्रथम ने कहाँ पर करवाया? तो देखिए ये करवाया था महाबलीपुरम में। ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, पंचवर्षीय योजना प्रारंभ करने के लिए किसकी स्वीकृति की आवश्यकता है? पंचवर्षीय योजना प्रारंभ करने के लिए किसकी स्वीकृति की आवश्यकता है? तो ये राष्ट्रीय विकास परिषद की स्वीकृति की आवश्यकता है, ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में योजना अवकाश किसके बाद हुआ? भारत में योजना अवकाश किसके बाद हुआ? सन उन्नीस सौ छियासठ के सूखा के बाद। सन उन्नीस सौ छियासठ के सूखा के बाद जो है योजना अवकाश हुआ, बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह है, कागज की मुद्रा जारी करने वाला पहला देश कौन था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो पहला देश जो था वो था चाइना। ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, एक ग्राम ईंधन के जलने में मुक्त ऊष्मा को कहा जाता है। एक ग्राम ईंधन के जलने से मुक्त ऊष्मा को कहा जाता है, तो इसको ऊष्मीय मान कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ऊष्मीय मान, डी हो जाएगा।
दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दें, अपने दोस्तों में शेयर कर दें। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, मोटर वाहन में पीछे का दृश्य देखने वाले दर्पण होते हैं। मोटर वाहन में पीछे का दृश्य देखने वाला दर्पण कौन सा होता है? उत्तल दर्पण। याद रखना है कौन सा दर्पण? उत्तल दर्पण, बी हो जाएगा। अगला, इसके अलावा हजामत बनाने के लिए, हजामत बनाने के लिए अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। याद रखना है अवतल दर्पण। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, प्रकाश का रंग निश्चित किया जाता है उसके, प्रकाश का रंग निश्चित किया जाता है उसके, तो उसके तरंगदैर्घ्य के द्वारा। ठीक है, याद रखना है तरंगदैर्घ्य के द्वारा प्रकाश का रंग निश्चित किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन विद्युत का सबसे खराब चालक है? विद्युत का सबसे खराब चालक इनमें से कौन सा है? कार्बन। कार्बन विद्युत का सबसे खराब चालक है, डी हो जाएगा। समोसे खाने से कौन सी बीमारी हो जाती है? समोसे खाने से कब्ज की बीमारी, याद रखना है कब्ज की बीमारी होती है, डी हो जाएगा। रोटी किस गैस के कारण फूलती है? रोटी जो फूलती है वो किस गैस के कारण फूलती है? तो देखिए सी ओ टू गैस के कारण, कार्बन डाइऑक्साइड गैस के कारण फूलती है, डी हो जाएगा। एक शुष्क सेल में कौन सी ऊर्जा पाई जाती है? एक शुष्क सेल में कौन सी ऊर्जा पाई जाती है? तो देखिए उसमें जो है रासायनिक ऊर्जा, कौन सी ऊर्जा? रासायनिक ऊर्जा पाई जाती है, सी हो जाएगा। हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर आधारित है? हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर आधारित है? और नियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया, और नियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया पर आधारित है, डी हो जाएगा। वह सबसे छोटा कण जिसमें उस तत्व के सभी गुण विद्यमान हो हैं, वह सबसे छोटा कण जिसमें उस तत्व के सभी गुण विद्यमान हो कौन सा है? तो यह है परमाणु। ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा। इसके अलावा परमाणु की बात करें, किसी पदार्थ का वह संभव सूक्ष्मतम कण जो स्वतंत्र अवस्था में नहीं रह सकता है परंतु रासायनिक अभिक्रियाओं में भाग लेता है तथा जिसमें उस पदार्थ के सभी गुण विद्यमान रहते हैं, परमाणु कहलाते हैं। तो याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, आधुनिक आवर्त सारणी किसके नियम पर आधारित है? वेरी इंपॉर्टेंट, आधुनिक आवर्त सारणी किसके नियम पर आधारित है? मोसले के नियम पर आधारित है। अगला क्वेश्चन है, हाइड्रोजन के रेडियोधर्मी समस्थानिक को आइसोटोप को कहते हैं, क्या कहते हैं? हाइड्रोजन के रेडियोधर्मी समस्थानिक को, तो देखिए इसको ट्रिटियम कहते हैं, ट्रिटियम डी हो जाएगा। हैबर की प्रक्रिया किसके विनिर्माण में प्रयुक्त होती है? हैबर की प्रक्रिया किसके विनिर्माण में प्रयुक्त होती है? तो अमोनिया के विनिर्माण में प्रयुक्त होती है, डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, रस्ट यानी जंग की रासायनिक संरचना लगभग है, रस्ट यानी जंग की रासायनिक संरचना लगभग है, तो ये लगभग है two F E two O three, two F E two O three dot three H two O, C हो जाएगा। कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र है N A O H, N A O H caustic soda का रासायनिक सूत्र है। चूना पत्थर का रासायनिक नाम है कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट चूना पत्थर का रासायनिक नाम है। इसके अलावा यहाँ पर कुछ पदार्थ और उनके रासायनिक नाम लिखे हैं। चूने का पानी, इसका रासायनिक नाम calcium hydroxide, oil of vitriol सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल, wood spirit, methyl alcohol, pyrene, carbon tetrachloride, हरा कशिश, ferrous sulphate, marsh gas, methane, oleum, fuming sulphuric अम्ल। याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, निर्-, निर्जलीकरण के दौरान शरीर में से कौन से पदार्थ का समानता क्षय होता है? निर्जलीकरण के दौरान शरीर में से कौन से पदार्थ का समानता क्षय होता है? तो सोडियम क्लोराइड का समानता क्षय होता है, बी हो जाएगा। खाद्य पदार्थ को हम किस इकाई में माप सकते हैं? खाद्य पदार्थ को हम किस इकाई में माप सकते हैं? कैलोरी की इकाई में, ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन विटामिन ए का समृद्ध स्रोत है? तो करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। गाजर जो है ये विटामिन ए का समृद्ध स्रोत है। गाजर में कैरोटीन पाया जाता है। विटामिन ए का रासायनिक नाम रेटिनॉल होता है। विटामिन ए की कमी से होने वाला रोग है रतौंधी, संक्रमणों का खतरा तथा जीरोप्थैल्मिया, ये विटामिन ए की कमी से होता है। इसके स्रोत हैं गाजर, दूध, अंडा, पनीर, हरी साग सब्जी, मछली, यकृत तेल आदि, ये सभी क्या है, ये गाज, ए, विटामिन ए के स्रोत हैं। विटामिन शब्द सर्वप्रथम प्रयोग फंक के द्वारा सन 1911 ईस्वी में किया गया था। विटामिन डी एवं के का संश्लेषण हमारे शरीर में होता है, तो याद रखना है। निम्नलिखित में से कौन सा रोग एक जलवाहित रोग है? कौन सा रोग एक जलवाहित रोग है? तो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, दस्त। ठीक है, दस्त जो है ये जलवाहित रोग है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, घटते हुए क्रम में मानव शरीर में विद्यमान प्रमुख तत्व है। घटते क्रम में बताना है आपको कि मानव शरीर में विद्यमान प्रमुख तत्व कौन सा है। तो देखिए करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, सबसे ज़्यादा कैल्शियम, फास्फोरस, गंधक और पोटेशियम घटते क्रम में हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सौरमंडल का सबसे छोटा उपग्रह कौन सा है? सबसे छोटा उपग्रह है डिमोस, याद रखना है डिमोस सबसे छोटा उपग्रह है। डिमोस और फोबोस मंगल ग्रह का उपग्रह है। डिमोस और फेबोस जो है ये मंगल ग्रह का उपग्रह है। पृथ्वी के सबसे निकट ग्रह शुक्र है। सबसे अधिक चमकीला ग्रह शुक्र, नीला ग्रह पृथ्वी। सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह गैनीमेड, सबसे अधिक ठंडा ग्रह प्लूटो। मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय की पीठ कहाँ पर स्थित है? मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय की पीठ कहाँ पर स्थित है? जबलपुर में। कहाँ पर है? जबलपुर, बी हो जाएगा। मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय की स्थापना उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में हुई थी। यहाँ का लिंगानुपात नौ सौ उन्नीस पर एक हज़ार पुरुष, ठीक है, नौ सौ उन्नीस महिला पर एक हज़ार पुरुष। प्रमुख पर्वत शिखर धूपगढ़ है।
जिलों की संख्या 48 है। राजकीय पशु है बारह सिंगा, याद रखना है। शिमला समझौता भारत पाकिस्तान द्वारा किस वर्ष में हस्ताक्षरित हस्ताक्षरित किया गया था? तो शिमला समझौता जो किया गया था भारत पाकिस्तान के द्वारा, तो ये 1972 में, याद रखना है कौन से में, 1972 में किया गया था। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद ने हिंदी यानी देवनागरी लिपि में भारत की राजभाषा के रूप में घोषित किया? तो करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, अनुच्छेद 343 में किया था, ठीक है, बी हो जाएगा। जम्मू और कश्मीर की राज्य भाषा, जम्मू और कश्मीर की राजभाषा या कार्यालयी भाषा कौन सी है? तो करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, उर्दू है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, काकड़ापारा परियोजना किस नदी घाटी से संबंधित है? काकड़ा पाड़ा काकड़ापारा परियोजना किस नदी घाटी से संबंधित है? तो करेक्ट आंसर ये हो जाएगा तापी नदी घाटी, ताप्ती नदी घाटी से संबंधित है, ऑप्शन ए हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक उत्पादन किस खाद्यान्न यानी फसल का होता है? सबसे अधिक उत्पादन किस खाद्यान्न फसल का होता है? तो ये आप सभी के लिए क्वेश्चन रखते हैं, इसका आंसर फटाफट से कमेंट में बताएं। ऑप्शन है गेहूं, चावल, मक्का या फिर जौ। तो सही आंसर इसका कमेंट में ज़रूर बताएं। और आप सभी को वीडियो ये पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को दिल से लाइक करें, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में शेयर कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन प्रेस करें। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।